Dr. Manju Meena, assistant professor in chemistry from government college Kota. अब तक हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था कि NMR Spectroscopy के आधार पर हम किस प्रकार से किसी यौगिक की संरचना निकालते हैं। आज हम प्रीवियस क्लास में पढ़े हुए यूवी, आईआर एवं इस बार पढ़े हुए NMR Spectroscopy के आधार पर यौगिकों की संरचना किस प्रकार निकालते हैं, उसके आधार पर हम यौगिक की संरचना निकालेंगे। यूवी, आईआर एवं एनएमआर या पीएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपिक तकनीक के उपयोग से सरल कार्बनिक यौगिकों के संरचना निर्धारण संबंधी प्रश्न। Problems of pertaining of the structure elucidation of simple organic compounds using UV, IR and PMR spectroscopic techniques. First example है कि 116 अणुभार वाले एक यौगिक में निम्न स्पेक्ट्रोस्कोपिक सूचनाएं प्राप्त होती हैं। यूवी का मान आता है 283 नैनोमीटर पर, आईआर का मान आ रहा है 3000 से 2500 सेंटीमीटर इनवर्स पर, दूसरा आ रहा है 1715 सेंटीमीटर इनवर्स पर, 131, 1342 सेंटीमीटर इनवर्स पर। NMR Spectroscopy में स्पेक्ट्रम में इसका डेल्टा मान आ रहा है 2.12 पर एक सिंगलेट जहाँ की 3 प्रोटॉन उपस्थित हैं। डेल्टा 2.6 ट्रिपलेट जहाँ पर कि 2 हाइड्रोजन या 2 प्रोटॉन उपस्थित हैं। डेल्टा 2.25 ट्रिपलेट जहाँ की 2 प्रोटॉन उपस्थित हैं एवं डेल्टा 10.9 ppm singlet जहाँ की 1 प्रोटॉन उपस्थित है। इसके आधार पर हमें यौगिक की संरचना सूत्र निकालना है। सॉल्यूशन, यौगिक के यूवी स्पेक्ट्रम में 283 नैनोमीटर पर एक दुर्बल संकेत यह दर्शाता है कि अणु में एक कार्बोनिल समूह विद्यमान है जिसके एन से पाई ट्रांजिशन संक्रमण के कारण यह बैंड उत्पन्न हुई है। आईआर स्पेक्ट्रम में 17-15 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक तीव्र बैंड सीओ समूह की पुष्टि करती है। 3000 से 2500 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक चौड़ी बैंड अणु में सीओओएच समूह की उपस्थिति दर्शाती है जिसके OH बंध के तनन कंपन हाइड्रोजन बंध के कारण एक चौड़ी बैंड के रूप में प्रदर्शित होते हैं। NMR स्पेक्ट्रम में उच्च डेल्टा मान 10.9 ppm पर एक सिंगलेट का होना COOH समूह की पुष्टि करता है। 2,2 हाइड्रोजन के लिए 2.6 व 2.25 डेल्टा मान पर दो ट्रिपलेट का प्रदर्शित होना यह प्रदर्शित करता है कि अणु में दो मेथिलीन समूह C S two C S two electron आकर्षित करने वाले समूह के साथ जुड़े हुए हैं। डेल्टा 2.12 ppm पर तीन हाइड्रोजन के लिए एक सिंगलेट की उपस्थिति से इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह के साथ जुड़े हुए मैथिल सी एच थ्री समूह की प्रदर्शित करता है। अतः यौगिक की संभावित संरचना निम्न होनी चाहिए, C H three C double bond O C H two C H two C O O H. और इसका अणुभार निकाले तो यहाँ पर कार्बन के फाइव एटम प्रेजेंट है, हाइड्रोजन के एट और ओ के थ्री, तो twelve into five is equals to sixty plus hydrogen के एट एटम है तो वन इंटू एट बराबर एट, और ऑक्सीजन के थ्री एटम है तो sixteen into three forty eight, sixty plus eight plus forty eight is equals to one one six अणुभार। सेकेंड एग्जाम्पल है कि एक यौगिक का अणुसूत्र C three H seven N O निम्न स्पेक्ट्रल आंकड़े देता है, जहां पर यूवी में स्पेक्ट्रम में इसका मान आता है two two thirty eight nanometre, I R में इसका मान आता है three four two eight centimetre inverse, two nine one four से two eight five seven one centimetre inverse, one six eight one centimetre inverse, one four five two centimetre inverse. NMR में प्राप्त होता है eight point one three delta singlet one proton की उपस्थिति दर्शा रहा है, two point seven eight singlet पे थ्री प्रोटॉन की उपस्थिति दर्शा रहा है स्पेक्ट्रम में, तथा one point nine delta singlet three hydrogen या प्रोटॉन की उपस्थिति दर्शा रहा है। तो इसके आधार पर हम यौगिक की संरचना निकालते हैं। एनएमआर स्पेक्ट्रम में तीन निम्न क्षेत्र के तीन सिंगलेट यह दर्शाते हैं कि अणु में दो सी एच थ्री समूह व एक एन एस समूह होना चाहिए, जो परस्पर युग्मन नहीं दर्शाते और, और पृथक पृथक हैं। यूवी स्पेक्ट्रम में 238 नैनोमीटर पर एक तीव्र बैंड अणु में संयुग्मन की दर्शाता है। चूँकि अणु में कुल एक ही द्विबंध की संभावना है, अतः सी डबल बॉन्ड ओ की अतः एन एस समूह का अबंधी इलेक्ट्रॉन युग्म सी ओ समूह के साथ युग्मन में होना चाहिए। आईआर स्पेक्ट्रम में 1681 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक तीव्र बैंड एनएस समूह के साथ जुड़े हुए कीटोनिक समूह की पुष्टि कर, प्रदर्शित करता है। C three four two eight centimetre inverse पर एक मध्यम तीव्रता वाली बैंड वाइब्रेशन एनएच के कारण और एनएस समूह की पुष्टि करता है। 2941 से 2857 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक दुर्बल बैंड वाइब्रेशन सीएच के कारण है और ये सी एच थ्री समूह की पुष्टि करता है। अतः यौगिक का अणुसूत्र निम्न होना चाहिए C H three C double bond O N H C H three.
नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम देखें कि यहाँ पर एक कार्बनिक यौगिक का अणुभार 108 है जिसकी अम्लीय प्रकृति नहीं है, लेकिन यह सरलता से ऑक्सीकृत होकर एक अम्लीय यौगिक जिसका कि मेल्टिंग पॉइंट 122 डिग्री सेंटीग्रेड है, है में क्रिस्टलीकृत होता है। यह निम्न स्पेक्ट्रल आंकड़े देता है। यूवी जहाँ लैम्डा मैक्सिमम का मान आ रहा है 225 नैनोमीटर, आईआर के मान आ रहे हैं 3408 centimetre inverse, 3065 centimetre inverse, two triple eight centimetre inverse minus one, one four double nine centimetre inverse, one four double five centimetre inverse. NMR में delta 7.26 ppm singlet 5 proton को दर्शाता है, डेल्टा 4.6 ppm पर सिंगलेट 2 हाइड्रोजन प्रोटॉन को दर्शा रहा है और डेल्टा 3.1 ppm singlet 1 proton की उपस्थिति को दर्शा रहा है। तो इसके आधार पर यदि हम यौगिक की संरचना निकालें तो इस प्रकार से आएगी। डेल्टा 7.26 ppm पर 5 हाइड्रोजन का एक सिंगलेट अणु में फेनिल समूह सी सिक्स एच फाइव समूह की उपस्थिति को प्रदर्शित करता है। 3065 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक मध्यम तीव्रता की वाइब्रेशन सी एच बैंड तथा 1499 व 1455 सेंटीमीटर इनवर्स पर वाइब्रेशन कार्बन कार्बन के बीच में बैंड दर्शाता है। बैंड अणु में बेंजीन वलय की पुष्टि को कर रहा है। 3402 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक तीव्र चौड़ी बैंड अणु में OH समूह की उपस्थिति को प्रदर्शित करती है, जो वाइब्रेशन ऑक्सीजन व हाइड्रोजन व अंतराणविक हाइड्रोजन बंधन के कारण अवशोषण से उत्पन्न होती है। Two triple eight centimetre inverse पर एक मध्यम तीव्रता की अवशोषण बैंड वाइब्रेशन सी एच कंपन की परिणति है और यह सी एच टू समूह को प्रदर्शित करता है। उपयुक्त निष्कर्षों के आधार पर यौगिक की आणविक संरचना निम्न होनी चाहिए। फेनिल समूह C H two O H benzyl alcohol की संरचना सूत्र निम्न आंकड़ों के आधार पर आती है, जिसका मॉलिक्यूलर या अणुसूत्र है C seven H eight O. C seven मतलब बारह into seven is equals to eighty four. Hydrogen की संख्या है एट, तो वन इंटू एट बराबर एट, और ऑक्सीजन की संख्या वन है तो वन का है सिक्सटीन, तो eighty four plus eight plus sixteen is equals to one zero eight molecular weight इसका आता है। एक यौगिक का अणुसूत्र सी फोर एच एट ओ है। स्पेक्ट्रोस्कोपी में यह निम्न आंकड़े प्रदर्शित करता है। यूवी में आता है 275 नैनोमीटर पर, आईआर में दर्शाता है 2941 से 2857 सेंटीमीटर इनवर्स पर, 1715 सेंटीमीटर इनवर्स पर और 1460 सेंटीमीटर इनवर्स पर। और एनएमआर आंकड़े आते हैं इसके डेल्टा 2.48 पे एक क्वार्टरेट आता है जहाँ की दो हाइड्रोजन या दो प्रोटॉन उपस्थित है।
Delta 2.12 singlet three proton की उपस्थिति दर्शा रहा है। डेल्टा 1.07 पर एक ट्रिपलेट आता है जहाँ के तीन प्रोटॉन उपस्थित हैं। यौगिक का संरचना सूत्र क्या होगा? तो हम इसका सॉल्यूशन देखें तो यूवी स्पेक्ट्रम में 275 नैनोमीटर पर एक दुर्बल अवशोषण band N to pi transition संक्रमण को दर्शाता है। अतः अणु में एक carbonyl C double bond O समूह की उपस्थिति को यह प्रदर्शित करता है। आईआर स्पेक्ट्रम में 1715 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक तीव्र बैंड अणु में कार्बोनिल समूह की उपस्थिति को प्रदर्शित करता है। 2941 से 2857 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक मध्यम तीव्रता वाली बैंड मैथिल समूह के वाइब्रेशन सी एच कंपन के कारण प्रदर्शित करता है। अतः अणु में मैथिल समूह सी एच थ्री समूह की उपस्थिति को प्रदर्शित करता है। 1460 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक मध्यम तीव्रता वाली बैंड सी एच थ्री समूह के साथ जुड़े हुए सी एच टू समूह के डेल्टा सी एच कंपन के कारण प्रदर्शित होती है। एन एम आर स्पेक्ट्रम में टू प्रोटॉन के लिए क्वार्टेट व तीन प्रोटॉन के लिए एक ट्रिपलेट अणु में C H three C H two समूह की पुष्टि करते हैं। सी एच टू समूह के उच्च डेल्टा मान एवं थ्री एच के लिए एक उच्च डेल्टा मान वाले सिंगलेट की उपस्थिति यह दर्शाती है कि सी एच टू व सी एच थ्री समूह के बीच में कार्बोनिल समूह विद्यमान है, जिसके इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने की प्रवृत्ति सी एच टू व सी एच थ्री प्रोटॉनों के सिग्नल निम्न क्षेत्र की ओर खिसक जाते हैं। उपयुक्त विवेचन के आधार पर अणु का संरचना सूत्र निम्न होना चाहिए। C H three C double bond O C H two C H three two butanone, जिसका मोलिक्यूलर स्ट्रक्चर या अणुसूत्र है C four H eight O. Next example देखें कि एक हल्के पीले रंग के यौगिक में दुर्बल अम्लीय गुण है। यह स्पेक्ट्रोस्कोपी में निम्नलिखित आंकड़े देता है। यूवी में इसका मान 280 नैनोमीटर पे आ रहा है। आईआर में 3460, 3035, 1608, 1585, 15110, 1360, 1320, 740 सेंटीमीटर इनवर्स पर आता है। सैंपल का तनुकरण करने पर भी 3460 सेंटीमीटर इनवर्स वाली बैंड खिसकती नहीं है। एनएमआर में टू टो सिग्नेट वन प्रोटॉन और 2.61 से 2.75 टो जटिल मल्टीप्लेट जहाँ की फोर प्रोटॉन उपस्थित है को दर्शा रहा है। तो इसके आधार पर यौगिक का अनुसू संरचना सूत्र हम निम्न प्रकार से निकालेंगे। 280 नैनोमीटर पर एक तीव्र अवशोषण बैंड अणु में संयुग्मन अथवा एरोमेटिक बेंजीन वलय की उपस्थिति को दर्शाती है, जिस पर कोई एक ऐसा समूह जुड़ा हुआ है जो बैथोक्रोमिक एवं हाइपरक्रोमिक शिफ्ट को दर्शाते हैं।
3035 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक मध्यम तीव्रता वाली बैंड एरोमेटिक वाइब्रेशन सी एच कंपन के कारण होते हैं, जिससे बेंजीन वलय की पुष्टि होती है। 3460 सेंटीमीटर इनवर्स पर एक तीव्र बैंड हाइड्रोजन बंध वाले एन एच अथवा ओ एच तनन कंपन को प्रदर्शित करते हैं, लेकिन चूँकि यह बंध विलयन की सांद्रता से प्रभावित नहीं होती है, अतः अणु में अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध या इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बंध की संभावना नहीं है, वरन अंतःअणुक इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बंध की संभावना है। 2.1 टो या 11.9 डेल्टा पर एक सिंगलेट एक ओ एच समूह की उपस्थिति को प्रदर्शित करता है, क्योंकि एन एच प्रोटॉन इतने उच्च डेल्टा मान पर प्रदर्शित नहीं होते, वरन वे डेल्टा 5 से 6 के आसपास ही सिग्नल देते हैं। निम्न टो मान 2.61 से 2.75 पर एक जटिल मल्टीप्लेट बेंजीन वलय में दो प्रतिस्थापी समूह की उपस्थिति को दर्शाता है। यौगिक का हल्का पीला रंग और आईआर स्पेक्ट्रम में 15110 व 1360 सेंटीमीटर इनवर्स पर तीव्र बंध अणु में NO2 समूह की उपस्थिति को दर्शाते हैं। आईआर स्पेक्ट्रम में 740 सेंटीमीटर इनवर्स पर तीव्र बंध की उपस्थिति अणु में ऑर्थो द्विस्थापन को प्रदर्शित करता है। अणु में अंतःआण्विक हाइड्रोजन बंध भी तभी संभव है यदि उसकी ऑर्थो स्थिति पर OH व NO2 समूह विद्यमान हो। अतः उपयुक्त विवेचन के आधार पर अणु का संरचना निम्न होगी, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, जिसमें दोनों OH और NO2 समूह ऑर्थो पोजीशन पर उपस्थित हैं। Thank you.